राजस्थान के विधानसभा चुनाव जैसे जैसे नजदीक आ रहे हैं, वैसे वैसे ही राज्य में सियासी आरोप प्रत्यारोप का सिलसिला और भी तेज होता हुआ नजर आ रहा है। ओसियां से विधायक divya maderna लगातार सुर्खियों में बनी हुई है। जानकारी दे दें कि आरएलपी प्रमुख और नागौर से सांसद हनुमान बेनीवाल ने जब से divya maderna पर हमला बोला है तो वहीं divya maderna भी पीछे नहीं है। divya maderna भी उन पर कई आरोप लगाती हुई देखी जा रही हैं। ऐसे में देखा जाए तो अब एक बार फिर से divya maderna चर्चा का विषय बन चुकी हैं और अब पाली से पूर्व सांसद ने डंके की चोट पर अपनी बात रखी है। नमस्कार, मैं प्रांशी राठौर और आप देख रहे हैं NEXT9NEWS. दरअसल आपको बता दें कि divya maderna जो लगातार हनुमान बेनीवाल पर हमलावर हैं, हनुमान बेनीवाल पर लगातार वह कई गंभीर आरोप लगाती हुई देखी गई हैं। divya maderna का कहना रहा साफ तौर पर कि उन्हें हराने के लिए हनुमान बेनीवाल को रुपए दिए गए थे और अब देखा जाए तो यहाँ पर पाली से पूर्व सांसद badri ram jakhar ने यहाँ पर divya maderna को जवाब दिया है। उनका कहना है कि दिव्या ने आरोप लगाए कि उन्हें हराने के लिए मैंने सांसद हनुमान बेनीवाल को रुपए दिए, अगर मेरे पास रुपए होते तो आपके सामने खुद चुनाव लड़ लेता और हरा देता। ये आरोप पूरी तरह से गलत है, मैंने तो सिर्फ आपके परिवार को ही पैसा दिया है। इनका कहना रहा कि दिव्या वो समय भूल गई जब उनके पिता को जिला प्रमुख बनाने में मदेरना साहब के कहने पर हमने मदद की थी। इतनी जल्दबाजी सही नहीं, अभी वो बच्ची हैं, उनको आगे बढ़ना है। उन्होंने दावा किया कि हनुमान बेनीवाल को उन्होंने कोई पैसा नहीं दिया और आज तक divya maderna के ही परिवार को पैसा दिया है। परसम राम मदेरना, महिपाल मदेरना से लेकर divya maderna की मां तक को पैसा दिया गया है। ऐसे आरोपों के बाद जाटों को इसको लेकर सोचना पड़ेगा। divya maderna को लेकर जाखड़ का कहना रहा कि उन्होंने जाटों के लिए बहुत कुछ किया है, सरकार से जमीन आवंटित करवाई, लेकिन दिव्या ने एक भी जमीन आवंटित करवाई क्या? जाटों को यूज कर फेंका है। दिव्या अभी बच्ची हैं, इतनी जल्दबाजी मत करो, आ, नहीं तो नुकसान हो जाएगा। जो लोग जेल गए हैं उनसे उन्होंने कभी जाकर मुलाकात नहीं की। हनुमान बेनीवाल से मिलने का कारण व्यक्तिगत काम था, वो किसी तरह का पैसा लेता भी नहीं था। तो इस तरह से देखा जाए तो divya maderna ने यहां पर जो अपनी बातें रखी थी उसको लेकर जाखड़ ने उन पर अब हमला बोल दिया है। बता दें आपको कि तीन अक्टूबर को ओसियां में राष्ट्रीय लोकतांत्रिक पार्टी की रैली रही थी और उस दिन यहां पर जाखड़ सर्किट हाउस में हनुमान बेनीवाल से मुलाकात की और उस वक्त divya maderna ने आरोप लगाए कि सर्किट हाउस में वह मिलने गए और कहा था कि दिव्या के सामने प्रत्याशी बनकर खड़े हो जाओ, रुपए दूंगा। तो इस तरह से देखा जाए तो divya maderna के उन आरोपों को अब झूठे साबित करते हुए नजर आ रहे हैं badri ram jakhar. अब देखते हैं कि divya maderna आखिरकार इस मामले पर क्या कुछ कहती हैं। और वहीं दूसरी ही तरफ देखा जाए तो यहाँ पर हनुमान बेनीवाल पहले भी चुनौती दे चुके हैं कि ओसियां से वह चुनाव लड़ेंगे। divya maderna को वह चुनौती देते हुए नजर आए हैं। और वहीं देखा जाए तो कांग्रेस में टिकट बंटवारे को लेकर इन दिनों यहां पर हड़कंप मचा हुआ है। दावे ये किए जा रहे हैं कि एक बार फिर से divya maderna को ओसियां से, अ, से उतारा जा सकता है। आने वाले समय में देखना होगा कि आखिरकार यहां पर क्या कुछ अहम फैसले लिए जाएंगे कांग्रेस पार्टी हाईकमान की तरफ से। पच्चीस नवंबर के दिन राजस्थान में मतदान होंगे और तीन दिसंबर को नतीजे सामने आएंगे। इस खास रिपोर्ट में इतना ही। बाकी की तमाम अपडेट्स के लिए आप देखते रहिए NEXT9NEWS।